आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, question बोला कि इन्वर्टेड कॉनिकल फ्लास्क है जो कि फिल किया जाता है वाटर से, ठीक है। जो रेट है फिल करने का वो थ्री सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड है। Height of flask ten centimetre और रेडियस ऑफ फ्लास्क जो बेस है वो फाइव सेंटीमीटर है। तो वाटर लेवल कितना रेट से राइज कर रहा होगा जब हमारा फोर सेंटीमीटर हमने वाटर को फिल कर दिया है तब। तो यहाँ पे कुछ ऐसा हमारा कंडीशन है, कॉनिकल फ्लास्क है हमारा, ठीक है, ऐसा कुछ। अब यहाँ पे जो रेडियस ऑफ द बेस यानी कि इसका जो रेडियस है, यानी कि ये रेडियस, ये हमें क्या गिवन है, सो यहाँ पे गिवन है, यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर, क्या गिवन है, फाइव सेंटीमीटर। और जो हाइट ऑफ द यहाँ पे कॉनिकल फ्लास्क है यानी कि ये हाइट टोटल, ठीक है, सो ये हाइट और जहाँ पे हमारा वाटर फिल हो चुका है जहाँ तक वो हाइट, सो ये दोनों किसके इक्वल है, सो हाइट ऑफ फ्लास्क हमारा टेन सेंटीमीटर है और ये जो फिल हो चुका है वो हमारा फोर सेंटीमीटर फिल हो चुका है, ठीक है, ऐसा कुछ हमें गिवन है कंडीशन। तो हमें बोला है कि अब कितना यहाँ पे रेट से वाटर फिल हो रहा है, so sorry how fast water level is rising, ये हमें निकालना है। सो बेसिकली हमें क्या क्या गिवन है, so D V upon D T का वैल्यू गिवन है, यानी कि वॉल्यूम जिस रेट से फिल हो रहा है वो है हमारा three centimetre cube per second, so three centimetre cube per second. दूसरा चीज हमें गिवन है कि यहाँ पे अब जो रेस्ट हाइट बचा, ठीक है, सो रेस्ट हाइट हमारा ये बचा और ये कितना हो जाएगा, सो टेन माइनस फोर यानी कि सिक्स सेंटीमीटर बचा बेसिकली ये, ठीक है, सो सिक्स सेंटीमीटर। तो हमें volume of the conical flask मालूम है वो क्या होता है, one by three pi R square H. R जो है वो हमें गिवन है, सो आर का वैल्यू हमें क्या गिवन था, सो यहाँ पे आर है फाइव सेंटीमीटर और जो हाइट है कोनिकल फ्लास्क का वो टेन सेंटीमीटर है। तो अपन बोल सकते हैं कि जो एच है, ठीक है, सो एच जो है वो हमारा टू आर के इक्वल है, ठीक है, यानी कि अपन बोल सकते हैं आर जो है वो हमारा एच अपॉन टू के इक्वल है, ऐसा अपन लिख सकते हैं। सो यहाँ पे क्या बन जाएगा, सो आर के जगह पे अपन एच का वैल्यू रख देंगे, सो पाई आर के जगह पे हमारा एच बाई टू बन जाएगा, सो एच बाई टू का whole square into H. Further इसको देखें, सो वॉल्यूम क्या आ जाएगा, वन बाई थ्री पाई और यहाँ पे क्या बन गया, so h cube upon four ऐसा बन गया। सो बेसिकली ये आ गया one upon twelve pi h cube, ऐसा आ गया वॉल्यूम। अब अगर यहाँ पे वॉल्यूम को डिफ्रेंशिएट करें टी से तो ये बन जाएगा d v upon d t, ठीक है, so this is equal to ये हमारा क्या बन जाएगा वन बाई ट्वेल्व पाई और एच क्यूब को डिफ्रेंशिएशन टी के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये आ जाएगा three h square d h upon d t. जो हाइट है वो हमें मालूम है, वो हाइट हमारा क्या बचा है सिक्स सेंटीमीटर, सो यहाँ पे हाइट का वैल्यू तो सिक्स सेंटीमीटर रख देंगे तो बन जाएगा one by twelve pi three into h के जगह पे सिक्स रखा हमने, सिक्स का square d h by d t हमें निकालना है, जबकि d v by d t हमें थ्री के इक्वल गिवन है, ठीक है, ऐसा कुछ गिवन है। सो ये थ्री से ये थ्री हमारा कैंसिल हो गया। अब यहाँ से अपन देखें तो ये वन बाई ट्वेल्व इधर वन बचा हमारा और ये हमारा pi into six into six है और ये हमारा d h upon d t आ गया। फर्दर अपन देखें तो क्या बन जाएगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है, सो सिक्स टू जा ट्वेल्व और टू थ्री जा सिक्स होता है। तो ये क्या आ गया हमारा यहाँ से, so D H upon D T का वैल्यू अपन निकालें तो वो आ गया one upon three pi centimetre per second, ठीक है, ऐसा बन जाएगा। So one upon three pi centimetre per second हमारा आंसर हुआ था।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।